नमस्कार, Wholesale business यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले कि कैसे आप cumin seed यानी कि जीरे का Wholesale business start कर सकते हैं। या तो आप एक रिटेलर है लेकिन आप होलसेल रेट में खरीदना चाहते हैं तो ये वीडियो आप लोग पूरा जरूर देखिएगा, क्योंकि इसकी जो डिमांड है ये ऐसा मसाला है जिसकी डिमांड मार्केट में हमेशा रहती है और काफ़ी अच्छी डिमांड रहती है। तो यदि आप भी इसका बिजनेस करते हैं तो अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किससे आप खरीद सकते हैं सबसे सस्ते दामों पर, डायरेक्ट आप फार्मर से कैसे खरीद सकते हैं और डायरेक्ट आप मंडी से कैसे खरीद सकते हैं, कहां पर इसकी मंडी है वो भी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। तो वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल का आइकन है उस पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, साथ ही वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। देखिए, जीरे का बिजनेस यदि आप स्टार्ट करना चाहते हैं तो इसमें आपको काफ़ी अच्छा मुनाफा होगा, क्योंकि इसकी मार्केट जो वैल्यू है, मार्केट में जो इसकी कीमत होती है वो तीन सौ रुपये के जी से लेकर चार सौ रुपये के जी तक होती है। डिपेंड करता है कि किस लोकेशन पे आप हैं, उस हिसाब से कीमत थोड़ी कम या ज़्यादा होती रहती है। लेकिन तीन चार सौ रुपये के जी नॉर्मली मार्केट में ये चीज़ें बिकती है। लेकिन यदि आप इसे मंडी से खरीदते हैं तो यहाँ पर आपको जो है सौ रुपये के जी आपको मंडी में लगभग मिलता है। सौ रुपये के जी के आसपास आप इसे मंडी से खरीद सकते हैं, जहाँ पर इसकी मंडी होती है, जहाँ पर किसान अपने इस चीज़ को लेकर, जीरे को लेकर या cumin seeds को लेकर आते हैं, वहाँ पर आप सौ रुपये के जी के आसपास खरीद सकते हैं। लेकिन यहीं पर अगर आप डायरेक्ट किसान से खरीदते हैं तो यहाँ पर आपको और ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है, क्योंकि डायरेक्ट किसान से खरीदने पर यह होगा कि आप जो है वहाँ पर खरीदेंगे, किसान को भी मंडी नहीं आना पड़ेगा, तो उसका जो टाइम है वो बचेगा और साथ ही मंडी का जो वहाँ पर टैक्स वगैरह होती है वो सभी बचेगा। तो इससे आपको जो है कम कीमत पर मिल जाएगी। तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप डायरेक्ट फार्मर से खरीद सकते हैं। तो वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा। देखिए, इसकी यदि आप बिजनेस करते हैं तो इसका दो तरीका होता है। एक तो होता है कि आप एक होलसेलर बनते हैं और आप रिटेलर को सप्लाई करते हैं। जो भी रिटेलर है, जो किराना स्टोर वाले हैं, उसको आप सप्लाई करेंगे तो आप एक होलसेलर बन सकते हैं। दूसरा, यदि आपके पास खुद का किराना स्टोर है और आप चाहते हैं दस के जी या बीस के जी मंगाना, तो आप वो भी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो पूरा देखते हैं और मैं आपको बताता हूँ पूरा इसके बारे में स्टेप बाय स्टेप। देखिए, इसकी जो फार्मिंग होती है वो सबसे ज़्यादा होती है गुजरात और राजस्थान में। जी हाँ, दो ऐसे स्टेट है जहाँ पर इसकी सबसे ज़्यादा फार्मिंग होती है। तो यदि आप इसे परचेस करते हैं, खरीदना चाहते हैं, तो आपको इन्हीं दो स्टेट से खरीदना पड़ेगा, गुजरात और राजस्थान से। तो यहाँ पर दो तरह से लोग खरीदते हैं। सबसे पहला तो लोग वहाँ पर मंडी में जाते हैं और मंडी से खरीदते हैं। दूसरा तरीका ये होता है कि वहाँ पर जाने के बाद आप डायरेक्ट किसान से भी खरीद सकते हैं, या तो जो प्रोसेसिंग मशीन जो लोग प्लांट बैठा कर रखे हैं उनसे भी आप खरीद सकते हैं। जैसे कि देखिए, ये क्या होता है, आप सभी को पता है कि रॉ में होता है, उसके बाद इसकी प्रोसेसिंग की जाती है। इससे जो खरपतवार या जो भी इसके अनवांटेड पदार्थ होते हैं जो इसमें नहीं ज़रूरत है उसको निकाल दिया जाता है, तो वहाँ से भी आप इसे परचेस कर सकते हैं। तो यदि आप भी इस बिज़नेस को करना चाहते हैं और इसे ख़रीदना चाहते हैं तो कैसे खरीदेंगे, कहाँ से खरीदेंगे, मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, उससे पहले आप लोग को एक और आइडिया बताना चाहूँगा। यदि आप इस बिज़नेस को करते हैं तो आप ऑनलाइन भी सेल कर सकते हैं। ऑनलाइन सेल करने में क्या होता है कि आपको अच्छा बेनिफिट मिलेगा, लेकिन उसके लिए आपको एक जीएसटी नंबर लेना पड़ेगा यदि आप ऑनलाइन सेल करना चाहते हैं। जीएसटी नंबर बिल्कुल आसान है, जीएसटी रजिस्ट्रेशन आप करवा सकते हैं। तो आप जीएसटी नंबर लेने के बाद इसे ऑनलाइन सेल कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह के पैकिंग के साथ आप इसको ऑनलाइन में सेल कर सकते हैं। तो यदि आप इस बिज़नेस को करना चाहते हैं तो इसको आप मंडी से अगर ख़रीदना चाहते हैं तो राजस्थान में जो मंडी है, जैसे जोधपुर हो गया, गुजरात की मंडी है, वहाँ से आप इसको खरीद सकते हैं। दूसरा तरीका यह है कि आप डायरेक्ट किसान से खरीद सकते हैं। तो यदि आप डायरेक्ट फार्मर से खरीदना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइए कि हाँ आप इस बिज़नेस को करने के लिए इंटरेस्टेड है और आपको फार्मर का कॉन्टैक्ट नंबर चाहिए। फिर आपको रिप्लाई में जो कॉन्टैक्ट नंबर दिया जाएगा उस पर आपको कॉन्टैक्ट करना है, लेकिन ध्यान देना है रिप्लाई आपको जो ऑफिशियल चैनल से किया जाएगा उसी नंबर पर आपको कॉन्टैक्ट करना है। ऑफिशियल चैनल से रिप्लाई किया जाता है तो ऑफिशियल चैनल का नाम जो है कुछ इस तरह के बैकग्राउंड में जो है हरे कलर का बैकग्राउंड में लिखा होता है। बाकी दूसरे लोगों के द्वारा रिप्लाई किए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट नहीं कीजिएगा क्योंकि फ्रॉड भी हो सकती है। और दूसरी बात आपको ये बताना चाहूँगा कि कभी भी आप ऑनलाइन ऐसे लोगों के चक्कर में ना पड़े जो आपको बताते हैं कि आप इतना पैसा एडवांस दीजिए मैं आपको सामान भिजवा दूंगा। ठीक है, आप उनको बोलिए कि यदि आप मुझे सामान भिजवाते हैं फिर मैं प्रोडक्ट यहाँ पर चेक करूँगा, फिर मैं आपको पैसे दूंगा। इस पर अगर वो एग्री करता है तो आप किसी भी बायर से जो है किसी, किसी से भी परचेस कर सकते हैं। लेकिन यदि एडवांस पैसे मांगता है तो मैं आपको सलाह देना चाहूँगा कि ऐसे लोगों से आप थोड़ा बच के रहें, क्योंकि बहुत सारे फ्रॉड लोग भी मार्केट में होते हैं जो कि आपसे एडवांस पैसे लेने के बाद आपका सामान नहीं पहुंचाएगा। तो इसीलिए वीडियो को आप लोग देखें हैं और कमेंट कर दीजिए यदि आप डायरेक्ट फार्मर से खरीदना चाहते हैं और इस बिज़नेस को करने के लिए इंटरेस्टेड है तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा और नीचे कमेंट करके बताइए। चलिए मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो।